तो भाई ये है लेटेस्ट Evolution x का 8.2 वर्जन redmi K20 Pro के ऊपर, और इसका जो अपडेट है भाई ये 8.2 वाला ये काफ़ी सारे फ़ोन्स के अंदर आ चुका है। मैं K20 Pro के ऊपर रिव्यू करूंगा, बट आप एक आइडिया ले सकते हो क्या कुछ आपको इस अपडेट के अंदर देखने को मिलेगा। वैसे ये AOSP ROM में Android 14 के अंदर मेरा फर्स्ट रिव्यू है 2024 का। तो सबसे पहले बात करेंगे अबाउट फ़ोन पेज की। यहाँ पे आपको देखने को मिल जाती है सारी की सारी इन्फॉर्मेशन और एंड्रॉयड वर्जन 14 बेस्ड है। उसके बाद Evolution X वर्जन 8.2 मिलेगा, रफाइल ऑफिशियल अपडेट है। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो जनवरी 5 2024 का लेटेस्ट एंड्रॉयड सिक्योरिटी पैच आपको मिलेगा और सोवियत स्टार कर्नल के साथ आपको मिलता है। एंड बिल्ड डेट आप चेकआउट कर सकते हो, बिल्कुल लेटेस्ट वाला अपडेट मैंने इंस्टॉल कर रखा है। सबसे पहले इस रोम के हम जो है ऐप ओपनिंग क्लोजिंग एनिमेशन के स्पीड की बात करेंगे तो रोम भाई काफ़ी अच्छी है, काफ़ी स्टेबल है। ऐसे यूआई के रिगार्डिंग मेरे को प्रॉब्लम वगैरह कहीं पे भी देखने को नहीं मिले। जो एनिमेशंस हैं और जो ओवरऑल आपको यहाँ पर फ्लुएंसी मिलती है ना वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया आपको मिलेगी। और रिसेंट्स में आप देख सकते हो सारे के सारे आपको पिक्सल लॉन्चर वाले फीचर मिलेंगे, क्योंकि ये जो लॉन्चर है ना ये आपको पिक्सल लॉन्चर ही मिलेगा। इसमें एट अ ग्लांस में काफ़ी सारे फीचर्स हैं। और क्विक सेटिंग पैनल को भी आप देख सकते हो, यहाँ पे भी आपको कोई इश्यूज वगैरह देखने को नहीं मिलेंगे। बट हाँ, इसमें आपको यहाँ पे ब्लैक थीम देखने को मिल जाता है। अगर हम स्टॉक कैमरा की बात करें तो यहाँ पे लाइका वाला कैमरा मिलता है। इसमें 4K 60 FPS तक आप वीडियोस वगैरह रिकॉर्ड कर सकते हो। और ये लेटेस्ट अपडेटेड है हाइपर ओएस से, क्योंकि यहाँ पे जो लेआउट है वो थोड़ा चेंज हो चुका है हाइपर ओएस में। अब सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज़ों की बात करेंगे तो भाई इसमें आपका जो डिवाइस है ना वो आपको सर्टिफाइड देखने को मिल जाता है। उसके बाद यहाँ पे वाइड वाइन एल वन का भी सपोर्ट आपको देखने को मिल जाएगा। एंड उसके साथ थोड़े मैंने टेस्ट यहाँ पे रन किए थे। अब लेटेस्ट N to two benchmark का वर्जन 10 अगर आप यूज़ करोगे तो यहाँ पे सिक्स लाख फोर्टी सेवन थाउजेंड के आसपास स्कोर्स निकल के आते हैं। और 9.0 करोगे तो भाई ये थोड़ा कम दिखाएगा, अराउंड फोर लाख एट्टी थाउजेंड के आसपास। और ये कुछ आपको थोड़े वेरिएशंस देखने को मिल जाते हैं। बाकी ये आपको स्कोर्स मिल जाते हैं यहाँ पे सी बी थ्रॉटलिंग ग्राफ के अंदर। ये मैंने 15 मिनट तक रन किया एंड यहाँ पे आपको ये वाले बेंचमार्क्स देखने को मिलते हैं गीक बेंच 5 के अंदर, 6 के अंदर बेसिकली। और यहाँ पे आपको मैं दिखा देता हूँ थ्री डी मार्क के स्कोर्स भी, मैंने थ्री डी मार्क को भी रन किया है। तो ये स्कोर्स आपको देखने को मिल जाएंगे थ्री डी मार्क के अंदर इस रोम के साथ। बाय डिफॉल्ट आपको यहाँ पे ना, स्टॉक डायलर है वो Google वाला मिलेगा, बट उसमें कॉल रिकॉर्डिंग नहीं मिलेगा। बट आप इस बी सी आर एप्लीकेशन के थ्रू इसको जो है रिकॉर्डिंग वगैरह पे सेट कर सकते हो। यहाँ पे ये बिल्ट इन आपको यहाँ पे ऐप देखने को मिलेगा और ये काफ़ी अच्छा आपको यहाँ पर ऐप मिलेगा अगर आप, अ, कॉल रिकॉर्डिंग वगैरह यूज़ करना चाहते हो। अगर हम सेटिंग में चलते हैं तो सबसे पहले रिवॉल्वर आएगा, थीम्स का सेक्शन है, यहाँ पे थीमिंग सेटिंग्स आपको मिल जाएंगी। उसके बाद डार्क थीम का ऑप्शन रहेगा जिसके आप जो है काफ़ी सारे ऑप्शंस को इनेबल कर सकते हो, लाइक शेड्यूल वगैरह कर सकते हो। ये सारे के सारे फॉन्ट्स आपको देखने को मिल जाएंगे जो काफ़ी टाइम पहले से यहाँ पे है। और ये आइकन पैक्स हैं जिसमें थोड़े नए आइकॉन्स मेरे को देखने को मिले हैं, तो आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हो। ये वाईफाई आइकॉन्स हैं और यहाँ पे आपको आइकॉन की शेप वगैरह चेंज करने के लिए ऑप्शन मिलता है। और यहाँ से आप ब्राइटनेस स्लाइडर का जो स्टाइल है वो चेंज कर सकते हो, नेविगेशन बार का ऑप्शन है। देन सिग्नल के भी आइकॉन्स आपको काफ़ी सारे मिलेंगे, देन डेटा के भी आइकॉन्स आपको मिलेंगे। उसी के साथ स्टेटस बार के अंदर देख सकते हो ये सारे ऑप्शंस हैं, नेटवर्क ट्रैफिक मॉनिटर वगैरह, बैटरी की कस्टमाइजेशन आपको मिलेगी। और सारे के सारे भाई Android 13 वाले भी फीचर्स यहाँ पे आ चुके हैं। क्लिपबोर्ड का जो ले ओवरले है वो आपको यहाँ पर शो करने के लिए ऑप्शन मिलता है। और आइलैंड नोटिफिकेशन यानी कि डायनेमिक आइलैंड स्टाइल आपको यहाँ पर नोटिफिकेशन भी देखने को मिल जाएंगे। इन कॉल वाइब्रेशन ऑप्शंस रहेंगे। और क्विक सेटिंग के अंदर आपको यहाँ पर ये कुछ कॉलम वगैरह कस्टमाइज करने के लिए ऑप्शन है। और जो हेडर इमेज है वो आप अप्लाई कर सकते हो। बाकी ब्राइटनेस स्लाइडर का जो स्टाइल है वो चेंज कर सकते हो। एंड ये सारे के सारे कॉमन फीचर्स रहेंगे। पावर मेन्यू में ये एडवांस रीस्टार्ट है, ये जेस्चर्स की सेटिंग्स आपको मिलेगी। यहाँ पे अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर की स्पीड मैं चेक करवा देता हूँ, तो कुछ ऐसी स्पीड आपको देखने को मिल जाती है, मैं आपको दिखाने की कोशिश करूंगा। तो यहाँ पे स्पीड अच्छी है, कोई प्रॉब्लम वगैरह नहीं आएगी। एज लाइटिंग वगैरह है। और लॉक स्क्रीन के अंदर ये सारे आपको ऑप्शंस मिलेंगे। और ये नेविगेशन मोड का भी ऑप्शन मिल जाता है। देन एनिमेशंस रहेंगे, देन मिसलेनियस में देख सकते हो काफ़ी सारे ऑप्शंस आपको मिलेंगे। आप अपने डिवाइस को पिक्सल 8 प्रो के लिए भी यहाँ पे स्पूफ कर सकते हो। और अनलिमिटेड फोटो स्टोरेज रहेगा, नेटफ्लिक्स स्पूफ है, हायर एफपीएस का ऑप्शन रहेगा, एप्लीकेशन डाउनग्रेड का ऑप्शन रहेगा। और ऐप्स के अंदर आपको यहाँ पर गेम स्पेस और क्लोन्ड ऐप्स का भी ऑप्शन मिलेगा। उसके बाद बैटरी का सेक्शन है जो कि आप चेकआउट कर सकते हो, कुछ इस तरीके से स्टैट्स मिलेंगे। बैटरी लाइफ अच्छी है भाई, कोई प्रॉब्लम नहीं आई। और साउंड एंड वाइब्रेशन में डिरैक आपको देखने को मिलेगा, नहीं मिलेगा बेसिकली, बट आप हैप्टिक फीडबैक को कस्टमाइज कर सकते हो। उसके साथ डिस्प्ले में आप देखोगे तो यहाँ पे आपको काफ़ी सारे मोड्स देखने को मिलेंगे। लाइव डिस्प्ले है, यहाँ पे कलर्स का ऑप्शन रहेगा, डीसी डिमिंग है, स्मार्ट पिक्सल्स है। उसके साथ ये सारे आपको एक्स्ट्रा फीचर्स देखने को मिलेंगे। और वॉलपेपर एंड स्टाइल में Android 14 का लेआउट आपको मिलेगा। ये क्लॉक की कस्टमाइजेशन आपको देखने को मिलती है और इनमें से काफ़ी सारे क्लॉक्स आपने देखे होंगे पहले भी। और ये पिक्सल के लेटेस्ट Android 14 अपडेट से इंस्पायर्ड है भाई, सारा का सारा लेआउट चेंज हो चुका है। उसके साथ शॉर्टकट्स मिलेंगे। और यहाँ पे अगर हम बात करते हैं एक्सेसिबिलिटी वगैरह की, उसमें ज़्यादा चेंजेस नहीं रहेंगे, बट ये जो सिक्योरिटी वाला पेज है वो आपका अपडेट हो चुका है। और सिस्टम की बात करें तो यहाँ पे नेविगेशन मोड का ऑप्शन मिलेगा, कुछ इस तरीके से आप चेकआउट कर सकते हो। आई मी स्पेस वगैरह का भी ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। और हाँ, ओटी अपडेट्स को चेकआउट करने के लिए अपडेटर आपको यहाँ पर डेफिनेटली देखने को मिलेगा, तो इसको भी आप यूज कर सकते हो। तो ये ओवरऑल मेरा कंक्लूजन है इस रोम के रिगार्डिंग। काफ़ी अच्छे आपको फीचर्स मिलते हैं और ये कुछ आपको यहाँ पर जो है अच्छी खासी कस्टमाइजेशंस भी देखने को मिलती है। तो डेफिनेटली इसको ट्राई करना, कमेंट्स में बताना वीडियो कैसा लगा। मिलते हैं नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।